हम तो बुंदेलखंडी आदमी हैं, हमारे छोटे भाई भी बुंदेलखंड के मिजाज के हैं और इस बात को समझते हैं। हमारे बुंदेलखंड में कहा जाता है कि भोजन भजन खजाना यारी, भोजन भजन खजाना यारी, ये सब पर्दे के अधिकारी। कि भोजन जब करने की हमें सलाह दी गई है तो हमसे भोजन करने के लिए कहा जाता है कि आप एकांत में भोजन कीजिए, ये कहा जाता है। लेकिन आज की तारीख में हम भोजन समूह में करने लगे, तो वो भोजन जो एकांत में अगर हमारे तन को पुष्ट करता, तो अब समूह में वो हमारे तन को रुष्ट करने लगा। इसलिए जो पहले हम पचा लेते थे, आज की तारीख में अपच के शिकार हैं। होता है ऐसा हो गया। बोले भजन, भजन को एकांत में करने की सलाह दी गई है कि चुपचाप करना एकांत में, क्योंकि वो बहुत बड़ी संपदा है, उस संपदा को तो वो आपके दर्शन का विषय है। लेकिन आज की तारीख में हम भजन को समूह में करने लगे तो प्रदर्शन की स्थिति में आ गई। तो जो दर्शन में हमारे कल्याण का कारण होता, प्रदर्शन में वो निष्प्रभावी हो गया। अब खजाना, संजीव भैया जो हैं हमारे, हमने आज तक इनको सबके सामने पैसे गिनते नहीं देखा, इसलिए लक्ष्मी जी की इनके ऊपर इतनी अपार कृपा है, अपार कृपा है। कभी सार्वजनिक तौर पे, कभी तो क्यों? क्योंकि जो धन है वो प्रदर्शन का विषय नहीं है। और आज की तारीख में धन को हम और आप क्या करने लगे कि अगर हम सामने होंगे तो हम सामने पैसे आपको, क्या आपको पैसे की ताकत पता लग जाए, तो वो जो धन हमारे मन को तृप्त करता था, आज की तारीख में वो धन का प्रदर्शन हमारे मन को अतृप्त करने लगा। रिएक्शन होना शुरू हो गया सर। ऐसे यारी, यारी सबसे अच्छी यारी, चाहे परमात्मा के साथ हो, चाहे आत्मा के साथ हो, चाहे महात्मा के साथ हो, और चाहे अपनी पत्नी के साथ हो। ये पर्दे के अधिकारी हैं, लेकिन उस मित्रता को हम क्या करने लगे, वो चाहे मित्रों के साथ हो, उस मित्रता का अब हम जिसको हमें पर्दा रखना चाहिए था उसका अब हम प्रदर्शन करने लगे, तो अब हमारी मित्रता ही नहीं फलती। हमारी मित्रता का जो रस है, मित्र का मतलब ही होता है मन को त्राण से मुक्त करने वाला। तो अब मन के त्राण का कारक हो गया, जो मन के त्राण का निवारक था वो मन के त्राण का कारक हो गया। तो अब हम अपने लिए तो कर ही नहीं रहे, अब हम किसके लिए कर रहे हैं? जगत के लिए। तो जब हम अपने लिए कर ही नहीं रहे और हम आपके लिए कर रहे हैं तो वो आपके तो आनंद का कारण बनेगा, लेकिन मेरे अवसाद का कारण बन जाएगा। तो चाहे भोजन हो तो ये अपने लिए किया जाता है, भजन हो ये अपने लिए किया जाता है, खजाना हो इसकी, इसको, इसके प्रदर्शन के लिए नहीं, ये एकांत का विषय हो। यारी हो तो ये अपने आनंद का विषय है, आपके प्रदर्शन का नहीं है। तो जब हमारे पास, जब हम एकांत में जाएंगे तो हमें आनंद मिलेगा। तो स्वाभाविक है कि जब भी कभी आप हमारे संपर्क में आएंगे तो आपको हमारे आनंद का कारण नहीं, हमसे आनंद ही मिलेगा। और अभी तक क्या हो रहा है कि आपको हमारे आनंद का कारण तो पता लग गया, लेकिन हमसे मिलके आपको आनंद नहीं मिला। यही तमाम चीजें हो रही हैं।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। Dakhal News
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.